अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम बच्चों की किताबों के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एलिमेंट को पढ़ने जा रहे हैं जो कि हैं Didactic Attributes. और उसमें हम सबसे पहले ये देखेंगे कि क्या चीज़ें बच्चों की किताबों में मौजूद नहीं होनी चाहिए। सो, आपको याद होगा कि Didactic Attributes क्या थे, वो एट्रीब्यूट्स जिसके अंदर हम कहानी के थीम, प्लॉट या वो मैसेज जो हम बच्चों को कन्वे करना चाहते हैं वो कन्वे करते हैं। अमूमन इसके अंदर कई मॉरल थीम भी आ जाते हैं और इसके अंदर बहुत से दूसरे थीम्स भी आ जाते हैं जो कि उनके एकेडमिक्स और लर्निंग से रिलेटेड होते हैं। सो, क्या चीज़ें ऐसी होनी चाहिए जो कि बच्चों की किताबों में मौजूद नहीं होनी चाहिए क्योंकि वो उनकी एज अप्रोप्रिएट नहीं है। नंबर टू, बच्चे उनके अंदर इंटरेस्ट डेवलप नहीं कर पाते या उनकी लर्निंग कहीं ना कहीं हिंडर हो जाती है, रुक जाती है या पीछे रह जाती है। सो, हम इसको वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहली चीज़ आपको याद होगी कि बेहतरीन बच्चों की कहानी की किताबें वो होती हैं जिसमें बच्चा खुद सब्जेक्ट के तौर पे पेश हो, ना कि आप उसे ऑब्जेक्ट समझ लें। और हम वो रियलिटी पेश करें बच्चे को जो बच्चा देखना चाहता है, उसकी एज के मुताबिक हो, जैसे वो दुनिया को देखता है, ताकि बच्चे का और किताब का रिलेशनशिप आपस में बन सके। सो, ऐसे एक्सप्रेशन जो स्टीरियोटाइप हैं, ऐसी वैल्यूज़, ऐसे आइडियाज़, ऐसी थिंकिंग स्टाइल जो कि बड़ों के होते हैं, बच्चों के नहीं होते, वहाँ आप बच्चे को सब्जेक्ट की पोजीशन से हटा के ऑब्जेक्ट की पोजीशन में ले आते हैं और बच्चा ऐसी कहानियों को पढ़ के कई दफ़ा एंजाइटी का शिकार हो जाता है या कई दफ़ा वो दोबारा उन कहानियों को नहीं पढ़ना चाहता। सो, हमारे पास जो इम्पोर्टेंट चीज़ आती है वो ये आती है कि जो भी कहानियाँ हम बच्चों के लिए चूज़ करते हैं उसका मकसद बच्चों को डिक्टेट करना नहीं है, इसका मकसद बच्चों के थिंकिंग प्रोसेस को ट्रिगर करना है कि बच्चे सोचें, ऑब्जर्व करें, वो भी किसी नतीजे पे पहुँचें। सो, जितना हम अर्ली एज में इस प्रोसेस को शुरू करते हैं उतना ही हमें ज़बरदस्त किस्म का कॉग्निशन में, उनकी लैंग्वेज डेवलपमेंट में, सोशल और इमोशनल डेवलपमेंट में फ़ायदा होता है। सो पैसिव लिटरेचर के अंदर हमारी जो एक्सपेक्टेशन होती है बच्चे से ये होती है कि जो हमने आपको बता दिया बस आप उस पर यकीन कर लें। अगर ये अप्रोच लिटरेचर में हो और ये Didactic एट्रीब्यूट हो तो बच्चे सवाल करना छोड़ देते हैं, आप बच्चे कॉज और इफ़ेक्ट का रिलेशनशिप बिल्डअप करना छोड़ देते हैं, बच्चे कंपैरिजन नहीं कर पाते, सिमिलैरिटीज़ और डिफरेंसेस फाइंड आउट नहीं कर पाते और उनका ओवरऑल थिंकिंग प्रोसेस जो है वो इससे डैमेज होना शुरू हो जाता है। अब क्राइटेरिया क्या है हमारे सामने कि जब हम बच्चों की किताबें सेलेक्ट करें तो क्या Didactic Attributes देखें। नंबर वन ये है कि जिसके अंदर टीचिंग और एजुकेशन से रिलेटेड डायलॉग्स हों, थीम्स हों या एलिमेंट्स मौजूद हों और उनके अंदर ये चीज़ें मौजूद हों। सबसे पहले तो इम्पॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि हर किताब की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो ये है कि बच्चा उसे पढ़े या उसे सुने, उसे सेंस करे और अपनी इमेजिनेशन में उसको सोचे और एक सफ़र पे चले। थिंकिंग प्रोसेस डेवलप करना मेन की एलिमेंट है। सो आर्टिस्ट का की मकसद ये होता है कि बच्चा सोचे कि ये वजह हुई, इसकी क्या इफ़ेक्ट्स हैं, ये होगा तो क्या हो सकता है, ना कि आर्टिस्ट उसकी सोच को रोक दे और ऐसे एब्सोल्यूट ट्रुथ बता दे जिसमें हम ये सोचें कि जो पढ़ लिया है बस वही हकीकत है, इसके बारे में मज़ीद सोचने की ज़रूरत नहीं है। सो, ऐसी किताबें जो बच्चे की थिंकिंग प्रोसेस को रोकें, हम वो किताबें बच्चों के लिए रेकमेंड नहीं करते जिसके अंदर इम्पोज की गए हों आपकी कोई भी मॉरल्स, कोई भी वैल्यूज़ या कोई भी फैक्ट्स और ट्रुथ। उसके अलावा वो चीज़ें जिसके अंदर कमांड हो वो बच्चों की थॉट्स और फीलिंग को रिप्रेस करती हैं, या बच्चों की जो फीलिंग्स हैं ऐसी कमांड उन्हें बताई जाए जिसमें बच्चे खामोश हो जाएं और अपनी फीलिंग्स को छुपा लें, वो किताबें भी कोई अच्छी किताबें या वो डायडेक्स भी कोई अच्छे डायडेक्स नहीं होते। वो डायडेक्स जिसके अंदर फियर हो और एंजाइटी हो आ, या खौफ ज़दा हो जाएं बच्चे उनको देख के, आ, वो थीम्स और वो लैंग्वेज और वो डायडेक्स भी हम बच्चों की किताबों में इस्तेमाल नहीं करते, बिलखसूस अगर बच्चे की उम्र बर्थ से लेके छः साल तक की है। सो, हम ऐसी सेंसिटिव थीम्स या सीन भी नहीं लाते जिसमें बच्चा एक फैक्ट को, रियलिटी को देखता हो और इंतहाई एंजाइटी का शिकार हो जाए या उदास हो जाए या वो शदीद किस्म के खौफ का शिकार हो जाए। सो, और मज़ीद थीम्स क्या हो सकते हैं? शेम, सिन, पनिशमेंट, ऐसी चीज़ें जो किताबों के अंदर मौजूद हों जिसे बच्चे देख के शदीद खौफजदा हो जाएं, वो ज़रूर आ, किसी और लिटरेचर का तो हिस्सा हो सकती हैं, ज़ीरो से लेकर छः साल तक के बच्चों का हिस्सा नहीं हो सकती। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि हम बच्चों को ऐसी रियलिटी भी नहीं बताते कि हम ये बताएं कि तमाम चीज़ें बहुत अच्छी हैं और दुनिया जो है वो तमाम अच्छाइयों से भरी हुई है और इसके अंदर कोई मुश्किलात और परेशानियां नहीं हैं। इसके बाद जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो ये चीज़ आती है कि हम ऐसे थीम्स चूज़ करें जिसके अंदर आप बच्चे को ज़िंदगी की रियलिटी से क्लोज व्यू दे सकें, ना कि आप ज़िंदगी को या दुनिया को ऐसा स्केच करके बताएं जो कि रियल ही ना हो, या ऐसा बताएं कि ज़िंदगी में कोई मुश्किलात ही नहीं है और मुश्किल नाम की कोई चीज़ ज़िंदगी में एग्जिस्ट ही नहीं करती, स्ट्रगल या ट्राई ट्राई अगेन का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। सो, हमें थीम ऐसे बताने हैं जो कि रियलिटी ऑफ लाइफ से मैच करते हों और बच्चे उनसे रिलेट कर सकें, उन्हें समझ सकें और अपनी ज़िंदगी के लिए प्रिपेयर हो सकें, इमोशनली भी, इंटेलेक्चुअली भी और फिज़िकली भी। सो, इसके अलावा और कौन कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि आपकी बच्चों की किताबों में नहीं होनी चाहिए, वो हम अगली स्लाइड में देखेंगे। Thank you so much.